चित्रकोट बर्गर रिपोर्टर द्वारा गोईया के कोटे दार में केसव लाल साहू जिनके बारे में लोगों से सुना करता था आज खुत कोटे दार का निरीक्षर करने पहुँचे वहाँ पर मौजूद लोगों से बात की उन्होंने कोटेदार केसवलाल साहू के बारे में क्या कहा आप इस वीडियो में सुन सकते हैं यहां की जनता दुबारा केसवलाल साहू को कोटेदार के रूप में देखना चाहती है जब रिपोर्टर द्वारा केशवलाल साहू से कोटे के बारे में पूछा गया उन्होंने कहा कि अधिकारी द्वारा उन्हें कोटे को सस्पेंड कर दिया था उन्होंने लेकिन अपनी मेहनत लगन से दुबारा हाई कोड से जीत कर मई 2019 में कोटा केशलाल साहू के हाथ आ गया अगर आदमी अपनी मेहनत लगन इमानतारी से कारी करे तो हमेशा विजय होती है अब देखना यहा है कि चंता कोटे दार की इतनी प्रसंसा कर रही है तो आगे भी यही कोटे दार रहेंगे प्रयाग एक्सप्रस ने उच के लिए रोहनी कुमार की खास रुपोर्ट क्या नम है आपका बगता चकरने आगे आप खोटा लेने यहाँ पर कोटा कब से ले रहेंगे आप जब से आए हैं कोई प्रोब्लम नहीं आती है कोटा के लिए नहीं दुबारा यहाँ अनु साहू यहाँ पर क्या करने आँगे कोटा लेने आए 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 कोटा लेने मनता का करने आंगे कोट लेने आया है। वोए करा किके कोठी दर किनाम के तुल यह कंचे कोठी कोड़े हैं जब से लिए हैं यह कोठी दर हम वर भी कोठी दर थी है हां यही चाईए समय से सब कुछ मिल लाता है जब से कोटे दा लिया है कोटे दार थी है भी रहे हैं तो अप कोट आ सब्सपंकर देता लेया है आप के आद मेना घ्रह होता जिसलाख करें दुद्विसेश को चैश्य के दर बत्धितेście, लिए अमको पूरा नहीं थी दुदेश को मेना के साथ required युद्व doomed युद्व और भी का क्यों के कोठे दो रहा है गुयाद